So hey everyone, day two यहाँ पे आप सब लोगों के सामने। और आज का थोड़ा सा जो हम रखे थे कि 11 बजे के आसपास ही हम डेली वीडियो बनाएंगे, लेकिन देखो 5 अक्टूबर है, 2:42, मतलब पौने तीन, तीन बज के, बज के नहीं सॉरी, तीन बजने वाले हैं यहाँ पे। तो देखो दूसरा दिन है, आज देखेंगे कि कितना प्रॉफिट हम गेन कर सकते हैं आज के दिन। और ऑलरेडी ऐसा है नहीं कि आज का प्रॉफिट ही नहीं है, ऑलरेडी प्रॉफिट है। देखो सिक्स हंड्रेड डॉलर्स का प्रॉफिट सिर्फ Telegram के सेशन से। ग्रुप का फोटो भाई आज के, यू कैन सी, देखो ये Telegram ग्रुप का हमारा फ्री ऑफ कॉस्ट जो आपको प्रोवाइड करते हैं उसी का एक छोटा सा नमूना है। तो तुम यहाँ पे भी ज्वाइन हो सकते हो अगर तुम्हारी इच्छाएं हैं तो। देखो दूसरा दिन शुरू तो हो गया, लेकिन आज एक नई चीज़ दिखी कि quotex में तुम भाई बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो इस तरीके से। देखो अभी लोड हो रहा है ना नीचे बैकग्राउंड में, एंड यू कैन सी कि भाई इतना स्लीक यार, इतना अच्छा बैकग्राउंड तो मैं भी डिज़र्व करता हूँ एक। तो बैकग्राउंड बदल दिया और ये काफ़ी अच्छा और बहुत ही ज़्यादा प्लीजेंट फील हो रहा है कि एक्चुअल में कोई हाँ ट्रेड कर रहा है एक्चुअल में किसी चार्ट में, और थोड़ा सा एक कूल वाइब देता है। तो वाइब वगैरह छोड़ देते हैं, अगले 8 मिनट तक अब साथ में बने रहो। एक एक मिनट की ट्रेड लेने वाले हैं आज, एक मिनट रहने देते हैं, आज थोड़ा सा 5 मिनट पे शिफ्ट करते हैं। तो 5 मिनट पे अगर शिफ्ट करना तो 5 मिनट की कैंडल स्टिक तो इम्पॉर्टेंट है, जहाँ तक तुमको पता है, मुझे पता कि 5 मिनट की कैंडल स्टिक तो इम्पॉर्टेंट है ही है। तो 5 मिनट में यहाँ पे ये, यहाँ पे ये, देखो ध्यान से देखना, अगर तुमने देखा है तो तुम जानते हो कि 5 मिनट पे ट्रेड हमने पुट कर लिया डाउनवर्ड डायरेक्शन पे, और ऑन विच बेसिस वो भी बताते हैं तुमको। On which basis we put a downward direction trade. देखो अभी तक तो तुमने देखा था ऊपर से, तो यहाँ पे देखो अगर तुम देखोगे तो ये एक इस तरीके का अम्ब्रेला टाइप का शेड बन रहा है, ठीक है। यहाँ पे सेम चीज़ मार्केट लिया डाउनवर्ड डायरेक्शन पे ट्रेड। यहाँ पे एक और चीज़ हुई थी कि यहाँ पे एक डोजी भी अकर हुई, फिर उसके बाद मार्केट स्टेबल हो गया। डोजी की जो हायर वैल्यू थी यहाँ पे, जो डोजी हायर हाई था डोजी का, वहाँ से मार्केट ने फिर से रिवर्स लिया और मार्केट सीधा डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव किया। यहाँ पे देख सकते हो तुम, यहाँ पे भाई कॉन्टिन्यूसली फोर टाइम्स तुमको रेजिस्टेंस मिल रहा है और रेजिस्टेंस काफ़ी अच्छी कि मार्केट ऊपर जाने की काफ़ी कोशिश की। देखो स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ था और जो हाई था वो काफ़ी लंबा था, तो हाई अगर लंबा है और वहीं पे स्टक हो रहा है तो इसका मतलब कि रिवर्स जाने वाला है और वहीं से रेजिस्टेंस एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल वर्क करेगा। तो यहाँ पे तो तुमको लग गया पता। अब वन मिनट पे चलते हैं, क्या ये एक्चुअल में हैपन हो रहा है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अब हम बीच में एक मिनट की ट्रेड भी ले सकते हैं। ये ये जो ट्रेड मैं लेने वाला हूँ ये रिस्क ट्रेड रहता है कि एक मिनट पे तुम ट्रेड कैसे लेते हो, तुमको इसी तरीके से ट्रेड लेनी चाहिए। अब यहाँ पे देखो काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिल रहा है भाई। सबसे पहले तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट मिल रहा है कि मार्केट डाउनवर्ड जा रहा है। देखो एक भी सिंगल अपवर्ड डायरेक्शन पे मार्केट मूव कर ही नहीं रहा यहाँ पे। अगर मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेता, ठीक है, तो सबसे पहले ये कैंडल है वो इसके हाफ के अराउंड या इसके अबव क्लोज होती, ठीक है, सपोर्ट ले लेता तो, और सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच रहना होता तो ये वाली जो दो कैंडल्स हैं ये अकर नहीं होती। इस तरीके से नेक्स्ट कैंडल जो है वो लास्ट कैंडल को बीट करके एक लंबा रेंज लेके फॉर्म होती, लेकिन यहाँ पे कोई फॉर्म नहीं हुआ। यहाँ पे बहुत छोटी और डाउनवर्ड डायरेक्शन पे ये फॉर्म हुई। तो इतना समझ आ गया तुम लोगों को। तो देखो देखो एक मिनट हमेशा मैंने क्या कहा रिस्की रहता है और मार्केट ऑलरेडी रिस्की है। यहाँ पे देख सकते हो तुम अभी एक मिनट तो हमारा डेफिनेटली विन ही है, कोई इसमें कोई शक नहीं है। अब यहाँ पे अगर मैं कहूँ तुमको कि तुम यहाँ पे भी एक अच्छा खासा ट्रेड ले सकते थे, कहाँ पे, ये दिस पॉइंट, यहाँ पे तुम एक और ट्रेड ले सकते थे। और किस बेसिस पे ले सकते थे बताता हूँ अभी। देखो इस कैंडल ने तो तुमको दे दी कंफर्मेशन। देखो फाइव मिनट में तुम ऑलरेडी ट्रेड ले चुके हो डाउनवर्ड डायरेक्शन, तो यहाँ पे कोई भी स्ट्रेटेजी मत लगाना अपनी तरफ से। स्ट्रेटेजी ये तब लगती है जब एक मार्केट ट्रेंड में हो, तब तब तुम्हारे ज़्यादातर पैटर्न काम करते हैं। अगर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के आसपास हो तब ये चीज़ें हमेशा तुमको गलत इंडिकेशन देंगी, तो इनको फॉलो मत करना उस कंडीशन में। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने बताया था ना पिनोकियो स्ट्रेटजी में कि अगर विक लंबी है और उसका रियल बॉडी बहुत विक के ऑपोजिट डायरेक्शन में तो वहाँ से मार्केट शिफ्ट करेगा। पर यहाँ पे केस बिल्कुल अलग है। फाइव मिनट पे हम ऑलरेडी ट्रेंड देख चुके हैं। उसके बाद उसके बाद जो सपोर्ट जोन है, उसके पास जो कैंडल बनी सपोर्ट के आसपास, वो प्रेशराइज थी ही नहीं इतना। एक्चुअल में जो बॉडी बनी वो बहुत लो लेवल पे बनी यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद से मार्केट एक भी कंडीशन नहीं दिया तुमको कि अपवर्ड डायरेक्शन के लिए कोई इंडिकेशन थी, कोई भी इंडिकेशन नहीं मिली तुमको। तो इसका मतलब था इंडिकेशन अगर नहीं मिली तो उसको लेना भी नहीं है। Go with the flow, market जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है उस डायरेक्शन पे ट्रेड लेना सीखो। देखो फाइव मिनट पे कितना अच्छा ट्रेड हुआ, वन मिनट पे कितना अच्छा ट्रेड हुआ। मैं चाहूँ यहाँ पे स्टॉप कर सकता हूँ बहुत इजीली यार, बहुत बहुत इजीली कि मेरा प्रॉफिट निकल गया, अब मुझे मतलब नहीं है इस ट्रेड से। तो ये मेरा मोटिव भी हो सकता था, तो अभी मेरा मोटिव तो वैसा ही है। लेकिन यहाँ पे अब देखना, अब फाइव मिनट पे अगर तुम फिर से देखोगे ध्यान से, जब मार्केट को एनालाइज करोगे तो तुमको एक और चीज़ पता लगेगी कि यहाँ पे ये जो पैटर्न है, यहाँ पे ये धीरे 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 प्रेशर कम कर रहा है। इसका प्रेशर मतलब, रुको बताते हैं, अभी इसको भी थोड़ा सा डिकोड करते हैं आप लोगों के लिए। एंड सी, देखो जो तुम्हारा फर्स्ट कैंडल बना, ठीक है, नेक्स्ट कैंडल उससे छोटा, नेक्स्ट कैंडल उससे छोटा और नेक्स्ट उसी के आसपास। मतलब क्या हुआ, यहाँ पे तुम्हारा प्रेशर खत्म हो रहा है, तो यहाँ से शायद मार्केट एक या दो कैंडल्स अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करे, या फिर ये कैंडल इस रेजिस्टेंस को तोड़ के सीधा अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर जाएगी। तो इस तरीके से तुमको बाइनरी ट्रेडिंग में एनालिसिस करना होता है और इस तरीके से तुमको हमेशा कोशिश करनी है कि जितने ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हो उनको सबको चेक करके तुम ट्रेड पुट करो। यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन पे भी मूव हो सकता है मार्केट, लेकिन जो चांसेस है यहाँ पे, जो तुमको पैटर्न बता रहा है अभी, रेजिस्टेंस बन गया, बेशक रेजिस्टेंस अच्छा है और यहाँ पे एक अच्छा होल्ड लेके बैठा हुआ है, लेकिन हर बार रेजिस्टेंस काम करे ऐसा पॉसिबल नहीं होता, ठीक है। इसलिए थोड़ा अपनी समझ डेवलप करो और बिना तुम एनालिसिस करके या बिना किसी चीज़ को प्रैक्टिस किए हुए इम्प्लीमेंट करोगे तो तुम्हारा लॉस होने वाला है। चाहे कितना भी बड़ा ट्रेडर तुमको सिखाए, कितना भी बड़ा तुमको प्रॉफिट दिलाए, या तुमको हमेशा ऐसा दिखाए कि हमेशा उसकी ट्रेड्स जो रहती है वो प्रॉफिट्स ही रहती है, तो ऐसा नहीं करना है। तो देखो आज का 10 मिनट का सेशन हो गया यहीं पे ख़त्म।
अब मिलते हैं आपसे कल नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, be safe guys and be aware from fraudster, और प्रैक्टिस करना मत भूलना।